Asalam o Alaikum and welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब लोग? I hope कि आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आप लोगों के लिए लाई हूँ बहुत ही ज़बरदस्त weight loss diet plan, जिससे आप वीक में 4 से 3 kg weight lose कर सकते हैं। ना ही आपको जिम जाने की ज़रूरत है, ना ही वॉक करने की ज़रूरत है, ना ही एक्सरसाइज करने की ज़रूरत है। सिर्फ आपने ये डाइट प्लान फॉलो करना है और 1 वीक में अपना वेट जो है ना आप पहले चेक कर लें और उसके बाद आप इस डाइट प्लान को फॉलो करें और उसके बाद फिर मुझे कमेंट्स में आके बताना है कि आप लोगों को इस डाइट प्लान से फ़र्क पड़ा है कि नहीं, क्योंकि मैंने पिछले 10 दिन से इस डाइट प्लान को फॉलो किया है और इससे मैंने अपना 4 से 3 kg weight lose किया है और उसके बाद मैंने ये वीडियो आप लोगों के साथ शेयर की है। अच्छा, ये डाइट प्लान वो लोग फॉलो नहीं कर सकते हैं जिनको हार्ट से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है या जिनको ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम है, तो वो लोग इस डाइट प्लान को बिल्कुल नहीं फॉलो करें। उसके अलावा बाकी सभी लोग जो है ना इस डाइट प्लान को फॉलो कर सकते हैं। मॉर्निंग की मेरी शुरुआत होती है डिटॉक्स वाटर से और यहाँ पर मैंने बनाया है ज़ीरे वाला पानी। आप चाहें तो एक चम्मच ज़ीरा रात को पानी में भिगो के रख दें और सुबह उसको बॉईल करके पी लें, या तो फिर आप सुबह में ही डायरेक्ट एक चम्मच जो है ना ज़ीरे का लें, उसको बॉईल करें पानी में डाल के, तो बस वो पानी आप चाहें तो गर्म जैसे हम चाय की तरह पीते हैं वैसे उसको पी लें। इसके अंदर आपने हाफ चम्मच शहद डालना है और हाफ लेमन जो है ना वो स्क्वीज़ कर लेना है, सॉरी लेमन के कुछ ड्रॉप स्क्वीज़ करके, तो बस ये पी लेना है और इसको आपने बड़ा ही रिलैक्स होके आराम से पीना है। इसके बाद मैं 30 मिनट का गैप लेती हूँ और उसके बाद फिर मैं खाती हूँ फ्रूट। अच्छा, फ्रूट में मैंने आज लिया है हाफ एप्पल, एक पीच लिए है और उसके साथ थोड़े से मैंने लिए हैं ग्रेप्स। वैसे तो नॉर्मल रूटीन में ये होता है कि मैं एक एप्पल फुल लेती हूँ, लेकिन आज मैंने साथ में ग्रेप्स लिए हैं तो इसलिए मैंने फिर एप्पल को हाफ कर लिया है। तो उसके बाद जी मैं फ्रूट खाती थी और फ्रूट के बाद फिर मैंने 30 मिनट का गैप लेना होता है और उतनी देर में क्या करती हूँ कि मैं कॉफ़ी बना लेती हूँ अपनी और साथ में जो है ना एग रख देती हूँ बॉयल होने के लिए। अगर आप चाय पीते हैं तो इसके साथ आप चाय पी लें, क्योंकि मैं चाय नहीं पीती हूँ तो इसलिए जो है ना मैं इसके साथ पीऊँगी ब्लैक कॉफ़ी। अच्छा, ब्लैक कॉफ़ी जो है ना वो मैं एप्पल के बाद पीती हूँ और एग भी बाद में खाती हूँ, क्योंकि एप्पल की तासीर जो है ना वो ठंडी होती है और कॉफ़ी और एग जो है वो गर्म होते हैं, तो इसलिए मैं पहले एप्पल खा लेती हूँ और उसके बाद जो है ना फिर कॉफ़ी पीती हूँ या फिर एग खा लेती हूँ। फ्रूट खाने के 30 मिनट बाद मैं यहाँ पर खा रही थी एग, और एग जो है ना आपने सिर्फ वाइट वाला पार्ट खाना है, इसकी आपने जर्दी नहीं खानी है अगर आप वेट लूज़ कर रहे हैं। अगर आप वेट गेन करना चाहते हैं तो फिर आप एग की जो जर्दी है वो खा सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने 4 एग बॉयल किए थे, 2 बच्चों के लिए और 2 मैंने अपने लिए। बस आपने इस चीज़ का ख्याल रखना है, आप जब भी कुछ खाने पीने लगें तो उसमें 30 मिनट का गैप आपने ज़रूर लेना है। यहाँ पर जी मैं अपना एग खा रही थी और साथ में मेरे दोनों शहजादे भी बैठ के अपना एग खा रहे थे। अच्छा, मेरे छोटे बेटे को भी ना बॉयल एग बहुत ज़्यादा पसंद है। जो बड़ा है वो कभी-कभी खाता है, लेकिन जो छोटा है ना वो डेली ही बॉयल एग खाता है, उसको बॉयल एग बहुत पसंद है। उसके बाद जी फिर यहाँ पर मैं बना रही थी अपनी कॉफ़ी, और कॉफ़ी के लिए मैंने एक स्पून लिया है जो खाने वाला होता है, फुल से थोड़ा मैंने कम लिया है।
इसके अंदर मैंने हाफ लेमन स्क्वीज़ कर दिया है। इससे ये है कि आपका वेट बहुत जल्दी कम होता है। अच्छा, आप अगर चाय पीना चाहते हैं तो लो फैट मिल्क से आप चाय बना सकते हैं, मतलब कि आपने तीन हिस्से जो है पानी लेना है और एक हिस्सा उसमें दूध डालना है, तो वो चाय आप बना के पी सकते हैं। अच्छा, वज़न कम करने से पहले ये था कि मैं मॉर्निंग में एक कप दूध पीती थी, फिर मैंने दूध को स्किप किया क्योंकि दूध में कैलोरीज होती हैं ज़्यादा और कॉफ़ी में ये है कि इसमें कैलोरीज नहीं होती हैं। आप दिन में दो बार कॉफ़ी पी सकते हैं। अगर आप चाय भी पीना चाहते हैं तो वो भी लो फैट मिल्क से आप बना सकते हैं कि तीन हिस्से पानी और एक हिस्सा आप उसमें दूध डाल लें और चाय आप दो टाइम पी सकते हैं। यहाँ पर हम बात कर लेते हैं पानी की, जो कि बहुत ज़रूरी है, जिसको काफ़ी लोग जो है ना सीरियस नहीं लेते हैं। तो पानी आपने दिन में डेढ़ से दो लीटर पीना है। मैं यहाँ पर अपना ये जग दिखा रही हूँ, ये वाला जो जग है ना, मैं डेढ़ जग पानी का पी जाती हूँ सिर्फ मैं। अगर मैं बोतल की बात करूँ तो ये वाली जो है ना एक से डेढ़ बोतल मैं आराम से पानी की पीती हूँ। डेढ़ बोतल तो मुझे पक्का है कि मैं पीती हूँ। और जब भी आपने लंच करना है, ब्रेकफास्ट करना है, कुछ भी आपने खाना है तो उससे आपने 20 मिनट पहले पानी ज़रूर पी लेना है और उसके बाद आपने लंच करना है, डिनर करना है, ब्रेकफास्ट करना है, वो कर लें। और कोशिश करें जब भी आप खाना खाएं तो उसके बीच में पानी पी लें, नहीं तो कोशिश करें कि आप पानी बीच में भी नहीं पिएं खाने के, फिर खाना खाने के बीच में सॉरी फोर्टी मिनट या आप वन आवर के बाद फिर पानी पी लें। अच्छा, ये मेरी जो रूटीन है ना वो मुझे बहुत अच्छी लगती है और इससे मुझे काफ़ी हेल्प भी होती है, जिससे मेरा पेट नहीं निकलता। एक तो मैं पानी ज़्यादा पीती हूँ और दूसरा मुझे खाने के बीच में पानी पीने की आदत नहीं है। तीसरा, मैं खाने के ऊपर से तो पानी बिल्कुल नहीं पीती हूँ। ये सब छोटी छोटी चीज़ें हैं जिनको हम फॉलो करें ना तो हम अपने वेट को बहुत ही अच्छे से मेंटेन रख सकते हैं। अच्छा जी, जब भी आपने डाइट करनी है ना तो आपने प्रोटीन ज़्यादा लेना है। अगर आपको डॉक्टर ने किसी वजह से मना किया है तो फिर आप सब्जियां भी साथ में खा सकते हैं, फिर आप थोड़ा कम लें, नहीं तो आप एग हो गया, चिकन हो गया, क्योंकि मुझे चिकन तो मैं खाती हूँ लेकिन इतना ज़्यादा मुझे पसंद नहीं है। मुझे एग जो है ना वो बहुत ही ज़्यादा पसंद है। अगर एग ना हो तो मुझे लगता है कि मेरा नाश्ता ही नहीं होता। तो मैंने सुबह में दो बॉयल एग लेने होते हैं और उसके बाद फिर मेरा ये वाला लंच होता है और लंच में भी फिर मैं एक जो है ना हाफ फ्राई ले लेती हूँ या फ्राई एग ले लेती हूँ या ऑमलेट बना लेती हूँ, जो भी आपका दिल करे आप वो बना लें एक अंडे का। और इसमें जो है ना साथ में जर्दी होती है, इसकी मैं जर्दी नहीं निकालती हूँ। इसके साथ मैं लेती हूँ एक स्लाइस ब्रेड का। ब्रेड को चाहें तो आप बटर लगा के भी गर्म कर सकते हैं, लेकिन अंडा बनाएं, ऑमलेट बनाएं या आप फ्राई एग बनाएं तो उसका जो ऑयल होता है ना वो टिश्यू से आप ड्राई कर लिया करें और उसके बाद खा लिया करें। अगर आपको ज़्यादा भूख लग रही हो तो फिर आप डेढ़ जो है ना पीस ब्रेड के ले सकते हैं, एक फुल और एक हाफ। इसमें चाहे आप नॉर्मल ब्रेड ले लें या फिर ब्राउन ब्रेड ले लें। मैंने जब भी अपनी लाइफ में तीन से चार बार वज़न अपना कम किया है तो मैंने कभी ब्राउन ब्रेड नहीं खाई है, मैं यही नॉर्मल वाली ही ब्रेड खाती हूँ। तो इससे और यहाँ पर मैंने आज किए थे चने बॉयल। अच्छा, ये मैंने आधा किलो चने बॉयल किए थे और हमेशा मैं आधा किलो ही चने बॉयल करती हूँ। इसमें क्या होता है कि आधे जो है मैं चावलों में यूज़ कर लेती हूँ, मुझे चना पुलाव बनाना होता है तो वो बना लेती हूँ, और बाकी जो होते हैं ना उनको मैं जिप लॉक बैग में डाल के फ्रीज़ कर लेती हूँ। और जब भी आप सैलेड बनाएं ना डेली, चाहे आप डेली डालना चाहें तो डाल सकते हैं या एक दिन छोड़ के डालना चाहें, जब दिल हो तो स्किप कर दें, दिल हो तो डाल लें। तो इसमें क्या है कि आप एक ही पैकेट में डाल के रख दें और हाफ कटोरी चने निकालें और उसके बाद आप सैलेड में डालें और बस खा लें। और बार बार जो है ना आपको चने बॉयल करने की टेंशन नहीं रहती है। बस रात को आप भिगो के रख दें और सुबह में इनको बॉयल कर लें और जब ठंडे हो जाएं तो बस इनको आप फ्रीज़ कर लें। साथ ही मैंने यहाँ पर रख दिया था अपना कावा बनने के लिए, तो बस कावा भी बन के रेडी हो गया था। कावे में मैंने डाले हैं लीमू के छिलके, साथ में सूखा हुआ पुदीना, उसके साथ अदरक डाली है, सौंफ डाले हैं और ज़ीरा डाला है, साथ में एक छोटी इलायची डाली है और इसको मैंने तीन से चार मिनट पका लिया। तो बस ये मेरा कावा बन के हो गया था रेडी। और बस यहाँ पर मैं फिर अपना कावा पीऊँगी। और यहाँ पर जो है ना वो टाइम हो जाता है डेढ़ बजे। डेढ़ बजे जो है ना यहाँ पर मेरा सारा खाना पीना ऑलमोस्ट डन हो जाता है। और उसके बाद जी यहाँ पर फिर मैं बना रही थी सैलेड, और ये सैलेड मैं बना रही थी शाम के लिए, क्योंकि शाम की जो मेरे स्नैक्स का टाइम होता है ना उसमें क्या होती है मेरी कोशिश कि मैं सैलेड खा लूँ या फिर फ्रूट सैलेड खा लूँ। इसमें मैंने लिया है बॉयल किया हुआ आलू, साथ में खीरा, टमाटर, हरी मिर्च है, साथ में अंगूर है और इसके साथ मैंने लिया है पुदीना। तो बस इन सब चीज़ों को मैंने बारीक कट कर लिया था और इसमें मैंने लिए हैं एक कटोरी भर के चने। अच्छा, चने जो है ना आज मैंने इसमें ज़्यादा डाले हैं क्योंकि मेरा जो छोटा बेटा है ना उसको चने बहुत पसंद है और जब भी मैं सैलेड खाने बैठती हूँ ना तो सारे चने चुन चुन के वही खा जाता है। तो इसलिए मैंने आज ही चने बॉयल किए थे, तो इसलिए मैंने ज़्यादा सारे चने डाल दिए हैं ताकि मेरा बेटा आराम से खा ले। तो बस जी ये सैलेड जो है ना वो मैं बना के रख देती हूँ और फिर मैंने इसको खाना होता है शाम में। शाम की जो मेरी भूख होती है ना वो बहुत ही तेज़ वाली होती है और उसमें फिर मुझसे बिल्कुल भी कंट्रोल नहीं होता। तो बस ये होता है कि मैं फटाफट से पानी का गिलास पीती हूँ और उसके बाद जो है ना फिर अपना ये सैलेड को एंजॉय करती हूँ। इसके अंदर आप जो है एक फ्रूट डेली डिफरेंट डाल सकते हैं, कभी बनाना डाल लें, कभी एप्पल डाल लें, कभी ग्रेप्स डाल लें। ज़्यादा फ्रूट नहीं डालने आपने, सिर्फ एक फ्रूट कोई सा भी अपना फेवरेट इसमें डाल लें। उसके बाद जी फिर बात आ जाती है नट्स की। तो यहाँ पर मैंने लिए थे पिस्ता, काजू बादाम और साथ में फूल मखाने। और ये भी होते हैं मेरे पास ऑप्शन, अगर सैलेड के बाद भी मुझे हल्की फुल्की भूख होती है तो फिर मैं ये खा लेती हूँ। और यहाँ पर ये सारी चीज़ें अगर मैं मिला लूँ तो हाफ कप होंगे या फिर हाफ कटोरी। इनको आपने इवनिंग स्नैक्स के टाइम पर लेना है और इससे healthy कोई स्नैक्स आपके लिए हो नहीं सकते हैं। अच्छा, फूल मखानों की हम बात करें तो इनके बहुत ही ज़्यादा फ़ायदे होते हैं हड्डियों के दर्द के लिए, कमर के दर्द के लिए, ब्लड प्रेशर के लिए, शुगर के मरीज़ों के लिए।
सबके लिए बहुत अच्छे होते हैं। इसके अलावा हमारे वेट लॉस में ये मदद करते हैं। इनको खाने से जल्दी आपको भूख नहीं लगती है। इसको आप ब्रेकफास्ट में भी ले सकते हैं। मैं इनको किस तरह से यूज़ करती हूँ इस पर भी मैं बहुत जल्द एक वीडियो बनाऊंगी। उसके बाद टाइम हो जाता है डिनर का, तो डिनर से पहले ही मैंने एक गिलास पी लिया है पानी। हमेशा आप खाना खाने से 20 मिनट पहले एक गिलास पानी पी लें, इससे आपको अच्छे से अंदाज़ा हो जाता है कि आपको कितनी भूख है, आपने कितना खाना खाना है, कितना नहीं खाना। डिनर में है जी आज टिंडे और चने की दाल मैंने बनाई है और साथ में है खिचड़ी। खिचड़ी मैंने कल बनाई थी बच्चों के लिए, तो बस मैंने वही खिचड़ी गर्म कर ली है और उसके साथ मैंने हाफ टमाटर कट कर लिया है और हाफ खीरा। अच्छा, डिनर के साथ ना मुझे सैलेड खाना बिल्कुल अच्छा नहीं लगता, इसलिए मैं हाफ खीरा और टमाटर कट कर लेती हूँ। तो बस डिनर के साथ मैं हमेशा यही खाती हूँ। इसके साथ मैंने अचार लिया था और अचार क्योंकि मुझे बहुत पसंद है, स्पेशली मैंने नोट किया है जब मैं डाइट कर रही होती हूँ ना उस टाइम तो कुछ ज़्यादा ही दिल करता है अचार खाने का। तो अचार तो मैंने कभी भी नहीं छोड़ा है, अचार भी आप खा सकते हैं, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। यहाँ पर जो मैंने चावल है ना वो बिल्कुल थोड़े से लिए थे और ये भी चावल मेरे दोनों बेटे मेरे साथ खाएंगे और क्योंकि बच्चों को जो है ना वो सालन पसंद है तो मैंने सालन थोड़ा सा ज़्यादा लिया था और ये डिनर मेरे लिए था और इसमें से दोनों मेरे बेटे भी खाते हैं। बस यहाँ पर जो है ना हम तीनों माँ बेटा बैठ के अपना डिनर एंजॉय कर रहे थे और साथ साथ जो है वो मस्तियाँ चल रही थी। डिनर जो है ना वो मैं सात और आठ के बीच कर लेती हूँ और सात और आठ के बीच आपको अपना डिनर डन करना है। आठ बजे के बाद कोशिश किया करें कि कुछ नहीं खाया पिया करें। अच्छा, डिनर के तीस मिनट बाद फिर मैं पीती हूँ अपना कावा। वेट लॉस के दौरान मैं जो है ना ग्रीन टी नहीं पीती हूँ, मैं कोशिश करती हूँ कि जो कावा होता है वही बना के पीती हूँ। अच्छा, ये वही कावा है जो मैंने दोपहर में बनाया था, तो दोपहर में ही मैं हमेशा दो कप बना लेती हूँ, एक मैं उसी टाइम पी लेती हूँ और एक मैं रात को खाने के बाद गर्म करके पी लेती हूँ। इसके बाद मैं पीती हूँ रात को एक कप दूध दस बजे या फिर ग्यारह बजे बच्चों को सुलाने के बाद। जब मैंने अपनी वीडियो एडिट करनी होती है ना तो उस टाइम मैं एक कप जो है ना नीम गर्म करके दूध का पीती हूँ विदाउट शुगर। इसके साथ दो खजूरें ले लेती हूँ। खजूर खाने से ये है जो आपकी मीठे की क्रेविंग होती है वो भी पूरी हो जाती है और जो विटामिन्स की कमी होती है वो भी पूरी हो जाती है। अलग से आपको विटामिन खाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। खजूर आप चाहें तो दिन में भी खा सकते हैं, चाहे आप इसको दूध के साथ खा लें। इसके साथ आपने कोशिश करनी है लंच के बाद या फिर डिनर के बाद आपने बैठ नहीं जाना या फिर लेटना तो बिल्कुल नहीं है। कोशिश करें लंच के बाद या फिर डिनर के बाद किचन का कोई काम है तो वो कर लें या फिर हल्की फुल्की सी घर में वॉक कर लें दस बारह मिनट। इससे क्या है कि आपका खाना जल्दी से हज़म हो जाएगा। ये है जी मेरी full day diet plan routine जिससे मैंने अपना फोर के जी वेट लूज़ किया है। आई होप कि आज की वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करना है, चैनल को भी सब्सक्राइब करना है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।